हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस Video में। तो आज मैं आपको एक ही सिलाई वाली trouser pant ki cutting and stitching दिखाऊंगी। बिगनर्स भी इस तरीके से आसानी से ये ट्राउज़र पैंट घर पे ही बना सकेंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज की इस Video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी ये ट्राउज़र पैंट के लिए ना दो मीटर फैब्रिक लिया है, जिसे मैंने ना ऐसे लेंथ वाइज ना डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हमें ना इसे विड्थ वाइज भी फोल्ड करना है। जितना आपका हिप का साइज़ है ना उसके अकॉर्डिंग ना आपने लूजिंग लेके इसे ऐसे डबल फोल्ड करके रख लेना है। मैंने हिप के साइज़ के अकॉर्डिंग ना इसे ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हमारे पास ये फोर साइड्स होगी इसकी। तो सबसे पहले ना हमें ऊपर की तरफ इलास्टिक के लिए मार्जिन लेना है, वो हम यहाँ पे ना तीन इंच लेंगे। तो ऊपर से ना तीन इंच हमें यहाँ पे ना ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। अब हमें ना इलास्टिक वाला मार्जिन छोड़ते हुए अपनी लेंथ को मार्क करना है। तो लेंथ ना हमें यहाँ से मार्क करनी है। जितनी भी आपको लेंथ रेडी करनी है ना उसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ पे मार्क कर लेनी है। मुझे इसकी लेंथ ना थर्टी फाइव इंचज़ रखनी है, तो थर्टी फाइव को ना मैं ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लूँगी। तो मैंने इसकी लेंथ ना ऐसे थर्टी फाइव इंचज़ सीधी सीधी मार्क कर लेनी है। अब हमें ना नीचे दो इंच फोल्डिंग का मार्जिन भी चाहिए होता है, तो नीचे की तरफ ना हमने दो इंच को भी ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो इसकी मोरी में ना हमें पिंटक्स का डिज़ाइन भी डालना है, तो उसके लिए ना हमें सिर्फ आधे इंच का ही मार्जिन चाहिए। ये जो हमने नीचे दो इंच मार्क किया है ना, इसमें हमारे पास आधे इंच का पिंटक्स का मार्जिन हो गया और डेढ़ इंच की हमारे पास नीचे फोल्डिंग हो गई। तो अब हमें ना ऊपर से आसन के लिए मार्क करना है नीचे, तो ऊपर से ना नीचे साढ़े बारह इंच पे मैं ये मार्क करूँगी। ये जो एक ही सिलाई वाली पैंट होती है ना, इसका जो आसन होता है ना थोड़ा ज़्यादा लिया जाता है, इसलिए मैं यहाँ पे साढ़े बारह इंच मार्क कर रही हूँ। फ्रंट और बैक का सेम ही आएगा आसन। ये साढ़े बारह इंच आसन ना आपने मीडियम से लेके एक्सल साइज़ तक यही रखना है। ये स्टैंडर्ड मेजरमेंट है हमारे आसन की, इसीलिए आपने एम से लेके एक्सल साइज़ तक के प्लाजो की यही मार्किंग करनी है साढ़े बारह इंच। ऐसे इसे सीधा सीधा मार्क कर लेते हैं। अब हमें ना यहाँ पे हिप के साइज़ के अकॉर्डिंग मार्क करना है। तो हिप का जो भी आपके पास रेडी साइज़ है ना, उसमें भी आपने चार पाँच इंच की लूजिंग और ऐड कर लेनी है। तो यहाँ पे हमारे पास हिप का जो रेडी साइज़ है वो है फोर्टी फाइव इंचज़। फोर्टी फाइव में ना हमने पाँच इंच प्लस कर देना है, तो हमारे पास आ जाएगा पचास इंच। पचास को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे आंसर आएगा साढ़े बारह इंच। फोर से इसलिए डिवाइड करना है क्योंकि हमने फैब्रिक को फोर पार्ट्स में फोल्ड करके रखा हुआ है। तो अब हमने ना यहाँ पे भी साढ़े बारह इंच को ऐसे मार्क कर लेना है। ऊपर हमने साढ़े बारह इंच ऐसे मार्क कर लिया ना, अब हमने नीचे वाले मार्किंग के ऊपर भी साढ़े बारह इंच को ऐसे ही मार्क कर लेना है। अब हमने ना ये वाली मार्किंग को ना आपस में मिला लेना है, ऐसे सीधा सीधा ऊपर तक मिलाएंगे ऐसे। तो अब ये वाला जो पार्ट है ना, ये हमारा ऐसे स्क्वायर में हो गया। अगर आपका ये बिल्कुल इक्वल स्क्वायर में होगा ना तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी ट्राउज़र पैंट की फिटिंग में। तो अब हमें ना इसकी मोरी के साइज़ का मार्क करना है। तो जितनी भी आपको रेडी करनी है ना उससे एक इंच आपने ज़्यादा लेना है, क्योंकि एक इंच हमारा सिलाइयों में दब जाता है इसीलिए। तो मुझे इस ट्राउज़र पैंट की मोरी का साइज़ सात इंच रेडी करना है, तो मैं यहाँ पे ना आठ इंच को ऐसे मार्क कर लूँगी।
तो मोहरी के साइज़ का मार्क हमने ऐसे कर लिया है। अब हमने ना ऊपर की तरफ थाई के लिए भी मार्क कर लेना है। तो थाई के लिए ना हमें यहाँ से दो इंच ऐसे मार्क करना होता है, सिर्फ दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है यहाँ से। और यहाँ पे ना आगे की तरफ हमने डेढ़ इंच और मार्क कर लेना है एक्स्ट्रा मार्जिन, इन फ्यूचर अगर हमें लूज़ करने की ज़रूरत पड़े तो। अब हमने थाई वाले मार्क को ना नीचे मोहरी वाले मार्क से मिला लेना है। वो हम ये वाले स्केल से ऐसे करके मिलाएंगे, इसे ऐसे रखेंगे और इन दोनों मार्क को ना ऐसे मिला लेंगे। और ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन है ना इसे हमने यहाँ से ऐसे मिलाना है, ऐसे। सिर्फ थाई के लिए ही हमें ये एक्स्ट्रा मार्जिन को मार्क करना है, नीचे के लिए नहीं करना है। अब हम यहाँ से ना आसन की गोलाई को ऐसे मार्क कर लेंगे। अगर आपके पास कर्व वाला स्केल नहीं है जिससे हम पैंट की मार्किंग करते हैं तो उसके लिए ना आपने इंची टेप को ही ऐसे रख लेना है हल्का सा गोलाई में, और फिर ये वाली मार्किंग कर लेनी है। तो ऐसे ये एक ही सिलाई वाली ट्राउज़र पैंट की मार्किंग हमारी हो चुकी है। अब हमने ना इसकी कटिंग कर लेनी है अपनी मार्किंग के बिल्कुल साथ साथ। ये ट्राउज़र पैंट ना सिर्फ एक ही तरफ से कटती है, इस तरफ से नहीं कटती है। तो ऐसे हमने इसे अपनी मार्किंग के बिल्कुल साथ साथ कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही इजी टिप्स के साथ आपको ये ट्राउज़र पैंट की कटिंग एंड स्टिचिंग दिखा रही हूँ ताकि बिगनर्स भी आसानी से ये वाली पैंट बना सकें। तो मेरी ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और साथ में बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये trouser pant cutting हमारी हो गई है और देखिए कितनी ईजीली हमने इसे कट कर लिया है ना, इसकी स्टिचिंग भी उतनी ही ईजी है। अब हमने ना इसके दोनों पार्ट्स को ना ऐसे खोल लेना है एक साथ ही, ऐसे खोल लेना है और इसकी आसन की सिलाई लगानी है सबसे पहले यहाँ से यहाँ तक और इधर से भी यहाँ तक। तो चलिए मैं आपको इसकी स्टिचिंग दिखाती हूँ। तो सबसे पहले ना हमने एक तरफ की आसन की सिलाई लगा लेनी है। और ये जो आसन वाली सिलाई है ना हमने सिर्फ यहीं तक लगानी है, आगे की सिलाई हम बाद में लगाएंगे। यहीं से हमने अपनी सिलाई को डबल कर लेना है। तो एक तरफ के आसन की सिलाई ना हमने यहाँ तक लगा ली है। अब हमने ना दूसरी साइड वाले आसन की भी सिलाई ना ऊपर से नीचे तक लगा लेनी है, यहाँ तक की। तो दोनों तरफ आसन की सिलाइयाँ हमारी लग चुकी हैं। अब हमने ना आसन को बिल्कुल सेंटर में ले आना है, ऐसे साइड से ना पैंट को पकड़ते हुए आसन को ना हमने ऐसे बिल्कुल सेंटर में ले आना है, दोनों आसन को मिलाते हुए ऐसे। तो दोनों आसन को ना हमने ऐसे सेंटर में रख लिया है। अब हमने ना नीचे से इसकी मोहरी वाली साइड को फोल्ड करना है। तो ये इसकी मोहरी वाली साइड आ गई, इसे हमने खोल के ना ऐसे उल्टा करके रख लेना है। अब हमने ना इसे नीचे से सिर्फ डेढ़ इंच ही फोल्ड करना है। जैसे दो इंच है ना हमारे पास फोल्डिंग का मार्जिन, उसमें ना हमें आधा इंच तो पिंटक्स के लिए चाहिए और डेढ़ इंच हमने नीचे फोल्ड कर लेना है। तो इसे नीचे से फोल्ड करने के लिए ना हम सबसे पहले इसे आधा इंच ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे ना एक रफ स्टिच लगा लेंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इसे इस तरीके से फोल्ड करें, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी आपकी नीचे फोल्डिंग में।
तो आधा इंच हमने नीचे से इसे ऐसे फोल्ड कर लिया। अब हमने इसे एक इंच ऐसे ऊपर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पे बिल्कुल किनारे की सिलाई लगानी है। तो नीचे से ना हमने इसे ऐसे फोल्ड भी कर लिया है। अब हमने ना इसमें पिंटक्स डालनी है, तो उसके लिए ना हमने मोहरी से ना आधा इंच ऊपर इसे ऐसे फोल्ड करके रखना है इस तरीके से। जहाँ पे मोरी वाली सिलाई है ना उससे आधा इंच ऊपर रखेंगे, ऐसे सीधा सीधा फोल्ड करते हुए यहाँ पे किनारे की पिंटक्स लगाएंगे। तो एक पिंटक्स ना हमने इसमें ऐसे लगा ली है। अब हमने आधे इंच का गैप लेना है और ऐसे ही ना दो पिंटक्स आधे आधे इंच के गैप पे हमें इसमें और लगा लेनी है, टोटल तीन पिंटक्स। तो पिंटक्स के साथ ना इसकी मोरी का भी खूबसूरत डिज़ाइन हमारा ये रेडी हो जाएगा। और मेरे ऐसे ही डिज़ाइंस और वीडियोस देखने के लिए मेरे Facebook पेज को फॉलो भी ज़रूर कीजिए। मैं हर रोज़ एक नई वीडियो इस पर लाती रहती हूँ। तो पिंटक्स हमने इसमें लगा ली हैं और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये ट्राउज़र पैंट की मोरी का डिज़ाइन लग रहा है। तो ऐसे ही ना हमने दूसरी साइड को भी रेडी कर लेना है। तो दूसरी साइड को भी ना हमने ऐसे पिंटक्स के साथ रेडी कर लिया है। तो अब हमने इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। ये फिटिंग वाली सिलाई ना हमें ऊपर आसन तक ऐसे ही लगा लेनी है। तो एक तरफ ना हमने नीचे से ऊपर तक ना फिटिंग की सिलाई लगा ली है, ऐसे ही हमने दूसरी साइड पे भी ना फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों तरफ से हमने आसन तक ये वाली सिलाइयाँ लगा ली हैं फिटिंग वाली। अब हमने ना आसन वाली जो सिलाई छोड़ी थी ना उसे लगाना है। तो उसके लिए ना हमने आसन को ना दोनों तरफ से ऐसे करके पकड़ लेना है, ये वाली सिलाई से ये वाली सिलाई तक ऐसे ऐसे करके पकड़ेंगे। और ये वाले मार्जिन को ना एक तरफ हमने ऐसे फोल्ड कर देना है और दूसरी तरफ वाले मार्जिन को ना दूसरी तरफ फोल्ड कर देंगे इसके ऑपोजिट साइड पे ऐसे। और यहाँ से ना अपनी सिलाई से लेके ये वाली सिलाई तक ना हमने सिलाई लगा लेनी है। अगर आप ऐसे आसन की सिलाई लगाएंगे ना तो आपको आसन में भी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे पैंट बीच में से खिंचती है ना तो वो कभी दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो आसन वाली सिलाई भी हमने ऐसे लगा ली है, ये देखिए। अब हमने ना सिर्फ इसमें इलास्टिक ही डालना है। तो ऊपर से जो इलास्टिक वाला मार्जिन है ना उसे हमने आधा इंच ऐसे फोल्ड करके ना यहाँ पे भी एक रफ स्टिच लगा लेनी है। ऐसे अगर हम ऊपर से भी इसे फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे ना तो इलास्टिक वाला मार्जिन जो हम फोल्ड करेंगे ना उसमें भी अच्छी फिनिशिंग आएगी।
तो ऊपर से ना हमने ये वाले मार्जिन को ऐसे फोल्ड कर लिया है। अब हमें इसमें इलास्टिक डालना है, तो इलास्टिक मैंने पहले से कट करके रख लिया है। ये आपको हिप के साइज़ के अकॉर्डिंग कट करना है। हिप का जो भी आपके पास रेडी साइज़ है ना, उससे दस बारह इंच इलास्टिक आपने कम कट करना है, क्योंकि इसमें इतना स्ट्रेच तो होता ही है अच्छे से। तो मेरे पास जैसे पैंतालीस इंच था हिप का साइज़, तो मैंने ये बत्तीस तैंतीस इंच का इलास्टिक कट किया है। इसे अब हमने ऐसे करके पकड़ना है और यहाँ पे ना दो तीन बार सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई आपने दो तीन बार इसलिए लगानी है ताकि ये टूटे ना। तो इलास्टिक पे हमने ऐसे सिलाई लगा ली है, ये देखिए। अब हमने ना इसे पैंट के अंदर ऐसे रखना है इस तरीके से, और ऊपर से ना पैंट को ऐसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करते हुए ना हमें बिल्कुल पैंट के किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है। ये सिलाई ना आपकी इलास्टिक के ऊपर नहीं आनी चाहिए, नहीं तो इलास्टिक स्ट्रेच नहीं करेगा। बस ऐसे ही ना हमने इलास्टिक को अंदर की तरफ रखते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। इलास्टिक को ऐसे बीच में डालते हुए हमने यहाँ पे भी सिलाई लगा ली है। अब हमने ना इसे अच्छे से स्ट्रेच कर लेना है ताकि इलास्टिक अपनी जगह ले ले। पहले ऐसे पकड़ते हुए और फिर बीच में से आसन वाली साइड से ऐसे पकड़ते हुए, ये देखिए ऐसे स्ट्रेच करके ना हमें बिल्कुल इसके सेंटर में एक सिलाई लगानी है। इलास्टिक के ना बिल्कुल सेंटर में ये वाली सिलाई लगाएंगे और ऐसे खींचते हुए इसे पैंट को और इलास्टिक को ना एक साथ पकड़ के ऐसे खींचना है आपने, और फिर ये सिलाई लगानी है ताकि इलास्टिक ना हमारा नेफे के अंदर घूमे ना, बिल्कुल सीधा सीधा ही रहे। तो इस सिलाई के बाद ना हमारी ये पैंट पूरी तरह से रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर की तरफ हमने ऐसे इलास्टिक भी स्टिच कर लिया है और हमारी ये पैंट ऐसे पूरी तरह से स्टिच भी हो गई है। और नीचे मोरी में भी देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। ऐसे हमारा एक खूबसूरत मोरी का डिज़ाइन भी रेडी हो गया है। तो आप सब भी ना एक ही सिलाई वाली ये ट्राउज़र पैंट घर पे ही आसानी से इसी तरीके से बना सकते हो। तो अगर आपको मेरे trouser pant cutting and stitching के सारे टिप्स अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe भी ज़रूर कीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.